Kolkata rape murder मामला सामने आने के एक महीने बाद supreme court में आज सुनवाई हो रही है। मामले की सुनवाई चीफ जस्टिस D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच कर रही है। cbi ने जांच पर अपनी स्टेट्स रिपोर्ट्स पीठ को सौंपी। जजों ने सीलबंद लिफाफे में सौंपे गई रिपोर्ट की समीक्षा की है। मामले की सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने पूछा है कि प्रिंसिपल का घर कॉलेज से कितनी दूर है। इस पर सॉलिसिटर जनरल ने जवाब दिया कि आरजी कर मेडिकल कॉलेज से पंद्रह से बीस की मिनट की दूरी पर प्रिंसिपल का घर है। सुनवाई के दौरान पश्चिम बंगाल सरकार ने कहा है कि अस्पताल में हुए तोड़फोड़ के मामले अपनी स्टेट्स रिपोर्ट्स दाखिल कर दी हैं। वहीं cbi ने मामले में हुई अभी तक की जांच को लेकर अपनी स्टेट्स रिपोर्ट्स दाखिल कर दी हैं। बेंच सील कवर में दाखिल cbi के स्टेट्स रिपोर्ट्स को देख रही है। वहीं cbi ने अब इस मामले पर क्या कहा है, पहले उस पर बात कर लेते हैं। cbi की तरफ से पेश वकील एस जी तुषार मेहता ने आरोप लगाते हुए कहा है कि पश्चिम बंगाल सरकार cbi से क्या छिपाना चाहती है, हमें पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से दाखिल जवाब की कॉपी नहीं मिली है। वहीं बंगाल सरकार ने क्या कहा, पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से कपिल सिब्बल ने कोर्ट को बताया कि हमने जवाब की कॉपी सिर्फ कोर्ट में जमा की है, हमने cbi को अभी तक कॉपी नहीं दी है। उन्होंने आगे भी कहा कि डॉक्टरों की हड़ताल की वजह से जब डॉक्टर अस्पताल में काम नहीं कर रहे थे उस वक्त तेईस लोगों की ट्रीटमेंट ना मिलने की वजह से उस, उनकी मौत हो गई थी। अब कोलकाता कांड पर supreme court का सवाल और बंगाल सरकार का जवाब क्या है ये बताते हैं। कोर्ट ने कहा रेप मर्डर मामले की fir कब दर्ज हुई, तो बंगाल सरकार का जवाब आता है कि दो बजकर पचपन मिनट पर fir दर्ज हुई, डेथ सर्टिफिकेट एक बजकर सैंतालीस मिनट पर बना। बंगाल सरकार बोलती है कि थाने में अप्राकृतिक मौत मामले में दो बजकर पचपन मिनट पर डायरी दर्ज की गई और एक बजकर सैंतालीस मिनट पर बना। वहीं supreme court ने मामले में आगे की जांच के लिए cbi को एक हफ्ते और वक्त दिया है। पिछली सुनवाई के दौरान supreme court ने क्या कहा था, इसकी बात कर लेते हैं। बीस अगस्त को सुनवाई के दौरान supreme court ने इस घटना को भयावह करार दिया था और डॉक्टरों और अन्य स्वास्थ्य पेशेवरों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक प्रोटोकॉल तैयार करने के लिए दस सदस्यीय राष्ट्रीय टास्क फोर्स का गठन सहित कई निर्देश जारी किए। नौ अगस्त को कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल के अंदर एक इकतीस वर्षीय ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप किया गया और उसकी हत्या कर दी गई थी। इस अपराध के लिए एक वॉलंटियर को गिरफ्तार किया गया है जिसका नाम है संजय रॉय। वहीं बाईस अगस्त को कोर्ट ने अप्राकृतिक मौत का मामला दर्ज करने में देरी के लिए kolkata police को फटकार भी लगाई थी। कोर्ट ने प्रदर्शनकारी डॉक्टरों से काम पर लौटने की अपील करते हुए कहा था न्याय और चिकित्सा को रोका नहीं जा सकता है। वहीं कलकत्ता हाई कोर्ट ने निर्देश पर मामले की जांच kolkata police से cbi को सौंप दी गई है। वहीं अब रविवार को कोलकाता में इंसाफ की मांग करते हुए हजारों लोगों ने प्रोटेस्ट किया है। इसमें हर वर्ग के लोग शामिल हुए। कई शैक्षणिक संस्थानों के पूर्व छात्र, मिट्टी के मॉडलर, रिक्शा चालक और जूनियर डॉक्टर कोलकाता की सड़कों पर अलग अलग तरीके से उतरे हैं और एक महीने पहले हुए लेडी डॉक्टर के साथ बलात्कार और हत्या के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। दक्षिण कोलकाता में चालीस से ज्यादा स्कूलों के करीब चार हजार पूर्व छात्रों ने पीड़िता के लिए न्याय की मांग करते हुए दो किलोमीटर की दूरी तय की है। विभिन्न आयु वर्ग के छात्रों ने गरियाहाट से श्याम प्रसाद मुखर्जी रोड के चौराहे तक रास बिहारी एवेन्यू से चलते हुए हमें न्याय चाहिए के नारे लगाए हैं। तो फिलहाल के लिए सबसे बड़ा अपडेट है कोलकाता रेप मर्डर केस में, जहां आज कोर्ट में सुनवाई हुई और CJI चंद्रचूड़ ने क्या सवाल किए और बंगाल सरकार ने उसके क्या जवाब दिए, ये हमने आपको दिखाया। बेसिकली कोर्ट में क्या क्या हुआ, आप इसको किस नजरिए से देखते हैं, नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। मैं थी आपके साथ वंशिका सिंह और आप देख रहे हैं ABP live.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel A B P Live Premium.